Hello guys, welcome back to my channel. So today our topic is past perfect continuous tense. तो previous वीडियो में हमने पढ़ा था past perfect tense के बारे में आज हम जो है वो discuss करेंगे about the past perfect continuous tense. अब आपको जैसे आपने present perfect continuous tense पढ़ा है उसी की तरह से ही past perfect continuous tense है लेकिन इसमें past की situation के बारे में बोलेंगे उस समय हम present की बात कर रहे थे अब हम past के बात करें मतलब जो हो चुका है तो past perfect continuous tense वो tense होता है जब हम कोई action जो है वो past में यह हमें बताता है कि कोई action past में कितनी देर तक continue रहा है ठीक है तो और उसके बाद आपका जो दूसरे action जो शुरू हुआ है वो बताता है उससे पहले वो वाले action कब खतम हुआ और दूसरे action कब शुरू हुआ यह past continuous perfect continuous tense है जैसे I had been looking for a job when several months when I found this position वो कहता है कि मैं बहुत दिनों से क्याद कर रहा था बहुत देर से बहुत महीनों से अपनी job के लिए देख रहा था जब मुझे यह वाली position मिली अब देखो उसको वो वाली position बाद में मिली है पहले वो अपनी job के लिए देख रहा था जैसे वो खतम मतरव जैसे उसको job मिली तो वो वाल एक्शन अफकोस खतम हुआ होगा क्योंकि उसको job मिली वो वाली position मिली तो that is the past perfect continuous tense जैसे अब इसका कुछ रूल होगा किस तरह के जैसे मैं आपको since or for तो यह आपको पता ही है जैसे present continuous perfect continuous में आपने पढ़ा था since or far का और for आपको पहले ही पता है किसके लिए आता है और since किसके लिए आता है since मैंने पहले ही बताया था जो calendar पर चीज़ी होती है morning के लिए आएगा, evening के लिए आएगा, childhood के लिए आएगा, adulthood के लिए आएगा all these three things जो है वो आपकी since के अंडर आएंगी और for आपका जो for two years, for three years, जबा period of time, point of time के लिए वो अब उसके बाद आपका rule formation, rule होगी अगर rule पता होगा तो then you can frame the sentence ना first of all we will discuss about the rule subject plus hat plus bean plus verb की third form since are for plus object ऐसा नहीं है कि हर time ही since आएगा, हर time ही for आएगा कुछ time पे since भी हो भी सकता है, कुछ time for भी हो सकता है, कुछ time हम new sentence भी शुरू कर रहे हो सकते हैं और since or for को without the use of since or for, ठीक है अब इसके coding हम sentence formation करेंगे जैसे क्षर, क्षर, कि Pris लिए बग्न क्षर ब бат वो कह रहा है, I had been looking for a job for several months when I found this position. अब देखी आप संटें, subject आई हो गया, and had plus been, that is the had is the helping verb, और been, यहाँ पर we have to mention the been, and looking is the first, oh sorry, this one is the first form of verb plus ing, or plus आपका सिंसर form, looking, look is the first form of the verb plus ing, okay, then for a job, for, अब यह वाला for कॉन सा है, वो जो उपर सिंसर for, for several month, अब month के लिए क्या आएगा, for आएगा, when I found this position, this is the, आपको यह वाली चीज कम मिली, जब आप यह काम कर रहे थे, पहले ही, आप जो आपको डून रहे थे, then you find this position, तब आपको वो वाली position मिली, तो आप relate कर सकते हैं न, किस तरीके से conditions हो रही हैं, आपको condition provider, मैंने past perfect में भी आपको बताये था, कि आपकी conditions होती हैं, जैसे my father had finished his work when I came, जब मैं आया, तो मेरे फादर ने अपना काम खतम कुर चुके थे, तो that is also the conditions, तो इस sentences में जो हैं, वो आपको conditions मिलेंगी, और उसके according आपको फिल करना है, अब मैं इस without, आपको condition के भी बताऊंगी, अब वो कह रहा है कि वो क्या कर रही है, गाना गारी है, चाइल्ड हुड से ही, मतलब जब वो बच्ची थी, तब से ही उसने गाना शुरू किया, और तब से ही वो singing कर रही है, तो ठीक है, ये क्या है, आपकी कर रही थी, तब से ही वो singing कर रही थी, since childhood से तो अब में भी आगे कोई conditions हो मैं आपको इतना सा sentence इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मैं ये बता रही हूँ कि आप इतनी सी भी बात बोलते हैं हो सकता है पहले कोई condition हो बात में कोई condition हो that depends on you तो ये आपका क्या है past perfect continuous tense अब इसका कुछ आपको interrogative भी बनेगा जैसे अब वो गया है had I been cooking any meal क्या मैंने तब ही कोई खाना बनाया था जब वो मेरे गर पर आई ठीक है वो मेरे गर पर आई जा पैसे लिखते हो I had been cooking any meal मैंने कोई खाना बनाया था जब वो मेरे गर पर आई थी I had not been cooking any meal मैंने कुछ भी नहीं बनाया था, कोई भी डिश नहीं बनाय थी, when she came to my house, जब वो मेरे गर पर आई, तो अब मैं इसका question mark बना रही हूँ, this is the question mark, because this is the interrogative sentence, because helping verb is in the front, front में है ना sentence, had I been cooking, जब had I not been cooking, not been cooking, क्या मैंने कुछ भी नहीं बनाय था, जब वो मेरे गर पर आई थी, तो this is the negative, यह आपका पहले, ऐसे बता देती हूँ, पहले this one is your simple sentence, जो आपका positive होता है, and this is your interrogative, इसका ही negative बनाना हो, तो आप ऐसे बोल सकते है, she had not been singing, ठीक है वो जो थी वो childhood से ही गाना नहीं गा रही थी, तो this one is the negative sentence, अब आपके इसको, अगर interrogative negative बनाना है, तो had बहर निकाल दीजिए, this is the interrogative and negative one, तो these type of, these are the four subtypes of the past, perfect continuous tense, अब आपका present is already finished, and this is your past tense, this is finished, and next is the future tense, अब future में वो चीज़े होंगी, जो हम आगे करेंगे, तो present में जो हो रहा है, that is going on, that is present, past में, that happened in the past, जो past में हुआ है, और उसका effect अब तक भी है, और हम देख रहे हैं, and अब future आएगा, जो हम करेंगे, कोई भी बात जो हम बोलते हैं कि कल हम जहां वहां जाएंगे, यह करेंगे, वो करेंगे, this one will come in under the future tense, so these are the, this is the present perfect continuous tense, this one is the rule, and this is the simple interrogative and negative sentence, I hope you all understand past perfect continuous tense, if you have any query, so you can comment in the comment box, I will solve your problem, thank you guys for watching my video, okay friends, thanks for watching my video, if you like my video, then please like, share and subscribe my channel,